हेलो फ्रेंड, आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं Bharat heavy electrical limited share का tecnical analysis. तो फ्रेंड यहाँ पर मंथली चार्ट पे एक लॉन्ग टर्म व्यू को अगर देखा जाए तो स्टॉक में आगे क्या पॉसिबिलिटीज बन करके आ रही है, इस पर हम करने वाले हैं चर्चा। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा, आपके सामने यहाँ पर जो चार्ट प्रेजेंट किया गया है यह है मंथली कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक मंथ को रिवाइज कर रही है, मतलब यहाँ पर आप देखेंगे तो दो हज़ार नौ से लेकर के अभी तक का पूरा डाटा आपके सामने आ चुका है। और यहाँ पर अगर ध्यान दिया जाए तो ये स्टॉक को हमने साढ़े तीन सौ रुपए के आसपास भी देखा है। कब की बात हो रही है? दो हज़ार दस के आसपास की बात है। उस समय हमने स्टॉक को देखा था साढ़े तीन सौ रुपए के आसपास और यहाँ से हमें गिरावट देखने को मिलती है। अब आप देखेंगे यहाँ से स्टॉक कितनी बड़ी गिरावट करता है, तो एक बड़ा करेक्शन स्टॉक में आया था और स्टॉक सौ रुपए के नीचे लगभग लगभग नब्बे रुपए के आसपास तक करेक्शन दिखाता है। फिर से स्टॉक में तेजी आई थी, इसके बाद स्टॉक दो सौ रुपए तक गया, लेकिन हम देखते हैं दो सौ रुपए के ऊपर हमें फिर से स्टॉक जाता हुआ नहीं दिखाई दिया। इस तरह से स्टॉक कई बार गया दो सौ रुपए तक, ये देखिएगा आप, आपको यहाँ पर तीन बार दिखाई दिया दो सौ रुपए के आसपास स्टॉक जाते हुए, ये देखिए। लेकिन इसके बाद फाइनली क्या हुआ, स्टॉक में फिर एक बड़ा करेक्शन आता है और स्टॉक हमें नीचे की तरफ आता हुआ दिखाई दिया और इस बार स्टॉक जो है वो नब्बे रुपए के भी नीचे जाता हुआ दिखाई देता है। फिर से स्टॉक में तेजी आती है और एक बहुत बड़ा करेक्शन आता है और स्टॉक सीधा अट्ठारह रुपए तक करेक्ट हो जाता है। मतलब स्टॉक जो है पूरी तरीके से यहाँ पर क्रैश हो चुका। साढ़े तीन सौ रुपए की चीज यहाँ पर बीस रुपए के अंदर आती हुई हमें दिखाई दी थी। फिर हमने देखा स्टॉक में धीरे धीरे फिर तेजी हमें देखने को मिली, हल्का फुल्का करेक्शन भी देखने को मिला, लेकिन धीरे धीरे करके फिर से आप देखेंगे स्टॉक रिकवरी कर रहा है और अचानक से अभी स्टॉक आ चुका है कहां पर, एक सौ इक्यासी के लेवल पे। तो डेफिनेटली यहां पर स्टॉक जो है दो सौ रुपए के लेवल तो जा सकता है, लेकिन दो सौ रुपए के लेवल पे जाने के बाद यहां पर दो सिनारियो बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक सिनारियो तो ये बनेगा, यदि यहां से रिजेक्शन होता है तो एक बार फिर से स्टॉक नीचे आता हुआ दिखाई दे सकता है और कंसोलिडेशन यहां पर कर सकता है। लेकिन यदि ब्रेकआउट हो जाता है, यदि दो सौ रुपए पे स्टॉक ब्रेकआउट कर जाता है तो उस केस में अगर लॉन्ग टर्म वेट कर सकते हैं तो हो सकता है स्टॉक ढाई सौ तीन सौ रुपए के टारगेट आपको दिखाए, या फिर हो सकता है कि इससे भी ज्यादा तेजी आपको देखने को मिले। लेकिन इसके लिए टाइम फ्रेम आपको ज्यादा रखना होगा। ऐसा नहीं है कि एक दो दिन में होगा, यहाँ पर हो सकता है आपको दो से तीन साल का भी टाइम लगे, लेकिन डेफिनेटली यदि ये टारगेट आपको अचीव होते हैं तो बहुत अच्छा यहाँ पर आपको प्रॉफिट गेन हो सकता है। तो मंथली चार्ट पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, स्टॉक अपने ब्रेकआउट की तरफ बढ़ रहा है। यदि दो सौ रुपए को ब्रेकआउट मिलेगा तो स्टॉक ऊपर की तरफ ढाई सौ रुपए तीन सौ रुपए तक के टारगेट आपको दिखा सकता है। तो फ्रेंड ये था हमारा technical view Bharat heavy electrical limited share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.